हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपको चुकंदर के फ़ायदे बताऊंगी कि चुकंदर खाने से हमारी सेहत को क्या फ़ायदा पहुंचता है और हमें चुकंदर का कितना प्रयोग करना चाहिए, कितनी मात्रा में इसको खाना चाहिए और किस किस समय इसे इसका सेवन करना चाहिए। वैसे तो पूरा दिन कभी भी हम इसको खा सकते हैं, परंतु ब्रेकफास्ट के समय अगर हम इसका सेवन करें तो हमें इसका ज़्यादा फ़ायदा होता है। ये फल जो है वो साल में बारह महीने मिलता है, परंतु लोग इसे गर्मियों में ज़्यादा खाना पसंद करते हैं क्योंकि इसकी तासीर जो है वो ठंडी होती है। इसमें हाई फाइबर होता है जो कि हमारी पाचन शक्ति को बढ़ाता है। सो फ्रेंड्स, जो लोग हैवी वर्कआउट करते हैं उनके लिए भी ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। सो गाइज़, अगर आपको चुकंदर के फ़ायदे में पूरी जानकारी चाहिए तो वीडियो को स्किप मत करना और इसे एंड तक ज़रूर देखना। चुकंदर का फल जो होता है बहुत से पोषक तत्वों से भरपूर होता है और इसमें विटामिन्स, मिनरल्स, आयरन और कैल्शियम पाया जाता है। इसके अलावा इसमें मैग्नीशियम भी पाया जाता है जो कि हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। सो फ्रेंड्स, आप जब भी चुकंदर का जूस पीते हैं तो उसे कभी भी अकेला ना पिएं। इसमें गाजर, सेब, अनार मिलाकर इसका जूस जो है वो आप पिएं, क्योंकि इससे जो है चुकंदर टेस्टी भी होता है और और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद भी होता है। अगर आप चुकंदर के जूस में सेब मिलाएंगे तो इसका स्वाद और भी बढ़ जाता है। फ्रेंड्स, अब मैं आपको ये बताऊंगी कि एक दिन में कितना चुकंदर खाना चाहिए। एक बार में आठ औंस और हफ्ते में तीन बार से ज़्यादा। एक दिन में दो मध्यम साइज़ के चुकंदर से ज़्यादा आप ना खाएं तो आपके लिए बहुत अच्छा होता है। चुकंदर जो कि beetroot के नाम से जाना जाता है, ये कितनी मात्रा में जो है चुकंदर का सेवन करना चाहिए? क्या हम रोज़ाना चुकंदर का सेवन कर सकते हैं? किन लोगों को चुकंदर का रस नहीं पीना चाहिए? चुकंदर से सेहत को क्या फ़ायदे होते हैं? आज हम इस वीडियो में आपसे बताएंगे।
सो फ्रेंड्स, चुकंदर के फ़ायदों में से पहला फ़ायदा है, ये वज़न कम करने में मददगार होता है। इसमें कैलोरी की मात्रा बहुत कम होती है और मात्र एक गिलास चुकंदर का जूस पीने से लंबे समय के लिए जो है वो हमारा पेट भरा रहता है। इसका दूसरा फ़ायदा है, ये लीवर की मदद करता है। चुकंदर हमारे लीवर के लिए बहुत ही अच्छा होता है। चुकंदर में बेटासाइनिन होता है, जो लीवर के टॉक्सिन्स को साफ़ करने की क्षमता रखता है। हम सो फ्रेंड्स, चुकंदर का तीसरा फ़ायदा है, डायबिटीज़ के रोगियों के लिए जो है ये बहुत लाभदायक होता है। इसके सेवन से न केवल मीठा खाने की तलब को शांत किया जा सकता है, बल्कि इसके सेवन से आप चुस्त और दुरुस्त भी होते हैं। चुकंदर का चौथा फ़ायदा है, ये ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद करता है। चुकंदर और गाजर का जूस बनाकर पीने से शरीर को नेचुरल शुगर मिलती है और बीपी भी कंट्रोल में रहता है। हमारा पांचवा फ़ायदा है, हृदय रोग के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इसमें पाए जाने वाले पोषक तत्वों के कारण हमें हृदय रोग व स्ट्रोक जैसी बीमारी में बहुत लाभ मिलता है। चुकंदर पीने का छठा फ़ायदा है, ये स्टेमिना बढ़ाता है। चुकंदर जो है वो स्टेमिना बढ़ाता है। हफ़्ते में तीन बार चुकंदर का जूस पीने से आपका शारीरिक दमखम सही रहता है। हमारे लिए चुकंदर का सातवां फ़ायदा है, चुकंदर में जो antioxidant vitamin A, vitamin C, calcium, iron और पोटेशियम जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। ये पोषक तत्व बालों को झड़ने से बचाने के साथ साथ स्कैल्प में होने वाली खुजली से भी राहत दिलाने का काम करता है। फ्रेंड्स, इसका आठवां फ़ायदा है, हीमोग्लोबिन बढ़ाने में ये मदद करता है। चुकंदर खाने या फिर इसका जूस पीने से शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा तेज़ी से बढ़ती है। इसका नौवां फ़ायदा है, विटामिन सी का ये अच्छा स्रोत होता है। विटामिन सी स्किन को जवां बनाए रखता है, घाव जल्दी भरते हैं, इम्यूनिटी बढ़ती है और बॉडी को भोजन से आयरन सोखने में भी मदद मिलती है।
सो फ्रेंड्स, इसका दसवां फ़ायदा है कि चुकंदर खाने से जो है हमारी त्वचा चमकदार बनती है। चुकंदर में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट त्वचा को निखारने और एंटी एजिंग एजेंट के रूप में भी जो है कार्य करता है। इसका ग्यारहवां फ़ायदा है, इससे जो है याददाश्त बढ़ती है। चुकंदर का जूस पीने से मस्तिष्क में रक्त का प्रवाह बढ़ जाता है, जिससे कि हमारा मस्तिष्क जो है वो स्वस्थ रहता है। जिसको भूलने की बीमारी होती है उसकी याददाश्त बढ़ती है। इसका बारहवां फ़ायदा है, इससे इम्यूनिटी बढ़ती है। चुकंदर शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को ज़बरदस्त तरीके से जो है वो बढ़ाता है। इसका तेरहवां फ़ायदा है, एनीमिया में ये फ़ायदेमंद होता है। चुकंदर में मौजूद आयरन शरीर में खून की कमी को दूर करने में बेहद मददगार साबित होता है। इससे आप अपने खून की कमी को दूर कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, चुकंदर का जूस किसे नहीं पीना चाहिए वो हम आपको बताते हैं। सो फ्रेंड्स, जिसका जो ब्लड प्रेशर होता है वो लो होता है उसे चुकंदर का जूस नहीं पीना चाहिए। जिसको किडनी स्टोन की समस्या होती है वो या जिसको यूरिन या स्टूल का रंग गुलाबी हो उसे भी ये नहीं पीना चाहिए। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना।